बहुत दिन इंतज़दार के बाद फाइनली मोटरोला ने इंडिया पर लांच कर दिया है उसका जी सीरीज का ब्रैंडनी स्मार्टफून मोटरोला जी थाटी वान 4G भी 64G वाला विलिन के साथ स्मार्टफून आता है 13,000 रुपीज के अंदर और 13,000 रुपीज के अंदर बहुत अच्छा स्पेसिपिकेशन प्रोवाइट कर रहा है लेकिन स्मार्टफून जी स्पेसिपिकेशन के साथ आता है देखा जाया लगबख सेमी स्पेसिपिकेशन aluminumींग से इंफिनिक्स होट 11 is तो यहां पर कॉफी सारा युजर कॉए इसमार्टफोन ले कर कौह भी मुझे plasticis करना चाहिए मोतरोलर G31 प्रषिस करना चाहिए यह स्मार्टफोन से कौन सा चैना स्मार्टफोन आपको एक like करना उसे के साथ चलेज़ को कर लिजosition सब्सक्काइब जुक्अ बारे करना ऐसे भी बात करते हैं डोनों स्माटफोन की सपेसिपिके ऍान के बारे में देखे लेते हैं कितना ज्यादा डिजाइन देएन को मिल जाएगा और पीछे की दराफ है ट्रिपल केमरश्ट कामरा से टाफ क्वाट LED रेकुटा अर फिंगर पिंगर fix आती तरब द देखा जाएं इसो स्मार्टफून आने वाला आपको कॉंसा स्मार्टफोन का पसंद आया है आप मुझे कॉमें चौरू बता सकते हूं इसके बाद में बात करता हुए दोना स्मार्टफोन की डिस्पले के बारे में डिस्पले के तरब देखा जाए सबसे अच्छा यहां बाद डिस्पले जो प्रोवाइट कर रहा है वह Motorola G31 क्योंकि यह जो स्मार्टफून आता है 6.4 इंच Full HD Plus AMOLED डिस्प्ले के साथ उसे के साथ यहां पर रहने वाला है सेंटर पंचुल डिस्प्ले यहां पर Widevine L1 का सापोर्ट रहने वाला है अब OTT प्लाटफॉम में Full HD में कॉंटेंट बगार देख पाओगे अगर आप मुवी बगार ज्यादा देखते हो तो आपके लिए सबसे अच्छा जो स्मार्टफून रहने वाला है गेमिंग स्मार्टफॉन में डिस्प्ले का रिफ्रेस्ट होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप मुवी बगार ज्यादा देखते हो तो आपके लिए स्मार्टफून अच्छा नहीं होने वाला है क्योंकि यहां पर Widevine L3 का सापोर्ट रहने वाला है स्मार्टफुन दोनों डिफोन की चीप सेट के तराब देखा जाए दोनों स्मार्टफून के अंदर इतना ज्यादा अंतर नहीं रहने वाला है फिर भी लेटेस्ट चीप सेट के सब और इन फिनिक्स होड 11S क्योंकि यह स्मार्ठफून आता है तकी तरब से जी एक में आप कोई भी एक स्मार्टफोन को चूच कर सकते हो इसके बात किया जाए दोनों स्मार्टफोन की कैमरा के बारे में कैमरा के तरब देखा जाए तो मेरे ही सब से सबसे आच्छा स्मार्टफोन रहने वाला है पीछे की तरफ त्रिप्ल कैमरा से इसका जो प्राइमरी सेंसर रहने वाले 50 मेगाफिक्सल और एक एक सेंसर रहने वाला है मैं खुद इनिफिनिक्स होड 11 एसको यूज कर चुका हूँ उसका जो 50 मेगाफिक्सल बहुत ही अच्छा है तो देखा जाए प्राइमरी काम के रहने वाला क्योंकि उन्र आपको अल्ट्रा ओट कासेंसर देहने को मिल जायेगा तो चली इसके बार शांट कि की सेलफी केमरे का बारे में दोने स्मार्टफन की सेलफी केमरे का तरफ देखा जाए यहां पर फिर से वुईनाथ जो रहने वाला है मोटरोला G301 क्योंकि यह स्मार्टफुन आता है 13 Megapixel सेलफी कैमरे के साथ और इंफिनिक्स होड 11S जो स्मार्टफून आता है 8 Megapixel तो कूल मिला कर बताए जाए यहां पार कैमर का मामल में सबसे अच्छा जो स्मार्टफून रहने वाला है दोनों स्मार्टफून आता है 5000-EVS बैटरी के साथ लेगिन चार्ज़र के तरफ देखा जाए तो यहां पर डिफारंस रहने वाला है स्टोरेस टाइब रहने वाला है यहां पर जो डिफारेंस रहने वाला है दोनों स्मार्टफोन की OS में इंफिनिक्स होड 11 एज अगर आपको जाएंडॉय तो एक यह स्प्रेसिबी के सान और क्या-क्या अनतर है आप लोगों को भी प्रता चल गया है तो चली इसके बात करते हो डोनों स्मार्टफोन की प्रास के बारे मैं सबसे आच्छा रहने वाला है तो देखा जाए प्राइस के मामल में बहुत ज्यादा डिफारेंस रहने वाला है तो आपको चूच करना होगा कौन सा स्मार्पून आपके लिए बेस्ट रहने वाला है सबसे अच्छा रहने वाला है यह पार्ष चाने मिल राहिए उसी के साथ यहाँ पार दिस्प्ले मिल रहा है प्राइस केसि फैसी सेंहें इतना ज्यादा डिफारेंस नहीं रहने वाला है यह देखा चार-जार के मामला में और एक-डो सब्सक्राइब 30 मनें एक थोड़ा सा आगे निकल जा रहा है तो प्राइस की सबसे और देखा जाए और इस पैकेज के सबसे एक नॉर्माल यूजर के लिए एक गेमर के लिए सबसे अच्छा स्मार्टफून रहने वाला है अगले फ्रेस वीडियो में तब तक के लिए बाइफ टेक केर फ्रेंस